आज के इस लेसन में हम सीखेंगे audio video quality and title description tags के मुतल्लिक। आते हैं ऑडियो video quality की तरफ। YouTube के मुताबिक अगर वीडियो की जितनी video quality अच्छी होगी और ऑडियो quality अच्छी होगी और फाइल फॉर्मेट MP4 होगा, फाइल फॉर्मेट MP4 30 frames पर सेकंड होगा, तो वो वाली वीडियो के 100% चांसेस होते हैं वायरल होने के लिए। इसके साथ साथ अगर टाइटल अच्छा हो, डिस्क्रिप्शन भी अकॉर्डिंग टू वीडियो हो और टैग्स भी रिलेटिव हों, तो वो वाली वीडियो ज़्यादातर अच्छी चलती हैं। अब मैं आपको सिखाऊंगा कि टाइटल कैसे देते हैं, लॉन्ग डिस्क्रिप्शन कैसे होनी चाहिए और टैग्स कैसे देने चाहिए। आइए, हमारे पास एक वीडियो है जिसका टाइटल है how to crop an image in Windows 10। इस वीडियो के अंदर मैं एक फ़ोटो को कट करना सिखाता हूँ चारों तरफ से, और ये विंडोज़ 10 ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर है। जैसा कि टाइटल से ही हम समझ जाते हैं कि ये वीडियो किस मुताबिक होनी चाहिए। तो अब हम इस वीडियो को कैसे upload करेंगे, बहुत सिंपल है। हम अपने YouTube के चैनल पर आएंगे और अप एरो के ऊपर क्लिक करेंगे। वीडियो बाय डिफ़ॉल्ट पब्लिक होनी चाहिए। पब्लिक का मतलब ये होता है कि हमारी वीडियो हर कोई देख सकता है। अगर हम अपनी वीडियो को अनलिस्टेड कर देंगे, इसका मतलब ये होगा कि ये वीडियो कोई भी नहीं देख सकता, सिर्फ हम जिनको ये लिंक देना चाहें सिर्फ वो ही देख सकते हैं। प्राइवेट का मतलब है सिर्फ हम ही देख सकते हैं। और शेड्यूल का क्या मतलब होता है, it means कि ये वीडियो कौन से टाइम और कौन सी डेट पर upload होनी चाहिए। हम मल्टीपल वीडियोस भी upload कर सकते हैं और उन मल्टीपल वीडियोस की डेट टाइम सेट कर सकते हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से। क्लिक करता हूं मैं और डेस्कटॉप पर आकर वीडियो को ओपन कर कर upload करता हूं। जो हमारा टाइटल है, अब हम इस टाइटल को शॉर्ट भी कर सकते हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से। हमारी वीडियो सक्सेसफुली upload हो चुकी है और बाय डिफ़ॉल्ट जो थंब आ रहे हैं हमारे पास कुछ इस तरह से आ रहे हैं। इनमें से हम कोई भी थंब बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट कर सकते हैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से, अपनी विश पर। और अपनी मर्ज़ी से भी थंब हम नए वाले चैनल पर upload नहीं कर सकते जब तक हमारा चैनल कुछ पुराना ना हो जाए। और एक महीने से कम वाले वीडियोस को भी हम मोनेटाइज मीन्स मोनेटाइज के लिए अप्लाई भी नहीं कर सकते। और कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है मोनेटाइजेशन के लिए, वो हम आगे जाकर सीखेंगे। अब हम डिस्क्रिप्शन देना सीखते हैं, किस तरह से डिस्क्रिप्शन देनी चाहिए।
मैंने डिस्क्रिप्शन बना ली है और वो वाली डिस्क्रिप्शन मैंने यहाँ पर ऐड कर दी है। याद रहे कि आप डिस्क्रिप्शन में 100 वर्ड्स 500 कैरेक्टर्स ऐड कर सकते हैं। ये मैंने बहुत बड़ी डिस्क्रिप्शन ऐड कर दी है यहाँ पर। अब टैग्स कौन से लगाएंगे? टैग्स वाले सेक्शन में हम लगाएंगे क्रॉप एन इमेज, ठीक है। हम ऐड करेंगे विंडोज़, ठीक है, और विंडोज़ 10, और राइट, और crop an image in Windows 10। और याद रहे कि जो भी हम टैग दे रहे हैं वो वीडियो के मुतलिक ही हो, और जो भी डिस्क्रिप्शन ऐड करें वो वीडियो के बारे में ही हो, जो वीडियो के अंदर हम डिस्क्रिप्शन ऐड कर रहे हैं। ओके, और ये डिस्क्रिप्शन मैंने कैसे जनरेट की है, ये डिस्क्रिप्शन आप बोल कर भी जनरेट कर सकते हैं विद इन अ सेकेंड। ये मैंने तीन सेकेंड में इतनी बड़ी डिस्क्रिप्शन रिकॉर्ड कर ली है। यहाँ पर मैं बोलता जा रहा था और डिस्क्रिप्शन आती जा रही थी। फॉर एग्जांपल मैं आपको करके दिखाता हूँ। It is very simple to create an image with crop point of view in Windows operating system. देखें किस तरह से इजीली क्रिएट हो रही है डिस्क्रिप्शन, और एक ही सांस में आपको क्रिएट करनी है। अगर आप सांस लेंगे तो आपकी मीन्स रिकॉर्डिंग और जो आप रिकॉर्ड कर रहे हैं टेक्स्ट को वो वहीं पर स्टॉप हो जाएगा। तो ये मैंने एक ही सांस में ये सारे डिस्क्रिप्शन निकाल ली। ओके, और टैग भी मैंने दे दिए। अब मैं सूटेबल इमेज सेलेक्ट करूँगा। ये देखें बीच वाला इमेज मैंने सेलेक्ट कर लिया और अब मैं वीडियो को पब्लिश करने जा रहा हूँ। जब आप वीडियो को पब्लिश करो तो फिर नेक्स्ट स्टेप ये होना चाहिए कि ये जितने भी सोशल नेटवर्क्स आ रहे हैं इन सारे नेटवर्क्स पर आप प्रोफाइल बनाएं, जैसा कि Facebook, Twitter, Google plus, Blogger, Reddit, Tumblr and Pinterest. ठीक है, इन सब पर ये वाले लिंक प्रमोट करें ताकि आपकी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस मिलें कि ये वीडियो देखी जाए। ओके, अब हम आते हैं वीडियो की क्वालिटी की तरफ। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम वीडियो को रिकॉर्ड करना, वीडियो की क्वालिटी किस तरह से बनाई जाती है, ये सब कुछ वीडियो एडिटिंग का कोर्स है, इसमें ही सीखेंगे। और वो वाला कोर्स आप हमसे ख़रीद सकते हो कंप्यूटर पाकिस्तान डॉट कॉम पर जाकर सब्सक्राइब कर कर। ये सारे के सारे कोर्सेज ऑनलाइन आपको सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिलेंगे। अगर आपके इंटरनेट की स्पीड अच्छी नहीं है और आप चाह रहे हैं कि हम सिर्फ ऑफलाइन ही देखना चाहते हैं ये सारे कोर्सेज़, तो ये डीवीडी वाला भी ऑप्शन है आपके पास, वो भी आप सब्सक्राइब कर कर मंगवा सकते हैं।
अब हम वीडियो की तरफ आते हैं। मैं राइट क्लिक करता हूं और राइट क्लिक कर कर प्रॉपर्टी में आता हूं और प्रॉपर्टी में देखें डिटेल पर आएंगे, जर्नल में आकर डिटेल में आएंगे तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा कि फ्रेम विथ 1920 और 1072 यहाँ पर लिखा रहा है, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट 1080 ही होता है। ठीक है, ये देखें 1080, और इस 1080 के लिए वीडियो की क्वालिटी एक सौ बयानवे के बी पर सेकेंड होनी चाहिए। ठीक है, और ये सेटिंग हम स्क्रीन रिकॉर्डर में भी सेट कर सकते हैं। ओके।